स्टेरिंग के बारे में बात करूँ है और गाड़ी अद्दर कर रखिए बिल्कुल दोनों टायर इसके अद्दर हैं और मैं इसमें प्रोब्लम आपको बताना चाहता हूं यह देखिए अपन जैसे इस्टेरिंग कारते हैं यह देखिए कहीं पर टाइट और जबकि दोनों ट अगर अगर आपको करना क्या है काफी छोटा प्रोसेस है और आप खुद कर सकते हैं बिना किसी मेकैनिक के अपने गाड़ी के इस तरीके सब बोनट खोलना है देखिए जैसे में इसका बोनट खोल रखा है और आपको मैं बता दू आपको एक बंदे को लेना है और मैं बताता हूं आपको करना क्या है पूरा प्रोसेस बता हूं इसमें पूरा तो चलो देखो मैं दिखा देता हूं करते क्या है तो दोस्तों देखिए इस तरीके के एक बोतल लेनी है अना एक मुबाइल पकड़ना एक सब्सक्राइब देखो इस तरीके इस बोतल लेनी है और जैसे की बेर पास ये डीजल है दोस्तों आप डीजल अराम से लें प्रेट्रोल भी ले सकते हैं आप अब छोटा सा प्रोसेस बस ज्यादा कुछ भी बढ़ा नहीं है कापी छोटा है और आप खुद घर पर कर सकते हैं आराम से इजवली तो देखें दोस्तों इक बोतल के वहाँ पर उपर छेद कर लिया एक आपकी इस्टेरिंग ऐसी हो जाएगी बिलकुल फिरी अगर एसी जाम होने की बज़ेसा अगर कोई भी मेकनिक आपको यह बोलन पर इस्टेरिंग खतम है आपकी तो देखें मैं दिखाता हूं चलो जी बाहर जाता हूं मैं गाड़ी के पार मैं व्यूड़ी जादा लंबी हो जाएगी तो दोस्तों यह देखें मैं डीजल की बोतल लिया है अब इसमें देखें हमने यह छेद कर लिया तो यह धार बन रही है हना अब इस पोजिशन में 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 बताओं क्या करते हैं दोस्तों बता देता हूं आपको मैं कि निगा आप से इस बोलें और आपको पूरा सामान डाल देंगे और फिर भी मान लीजा अगर लास्ट में कंपलीट करने के बाद में अगर उनको टाइट लगे तो फिर लास्ट में चोटा सा प्रोसेस करके उस बीमारी को दूर करेंगे जबकि आपको पहले ये करके देखना है में बताता हूं जिसे एक बंदयो का आपको स्टेरिंग घुमाने के लिए वैफलेना है जैसे को मैं दिखाता हूं आपकोď बस इस यह जोइंट एना इसका इस पर डीजल डालते रहना है बस आजी घुमाते रहो अब देखें प्रोब्लम भी दिखा देता हूं आपको डहसे देखिए जोइंट में एक जोइंट पर देख रहा है ना कि देखे कितना ज्यादा जंग है बस रोग दो तोड़ी शी गुमार रोखो और गुमाँ थोड़ी और और बस अब देखें इसका एक जोईंट है कितना जंग खा रहा है यानि इसकी एक कटोरी का अंदर पानी जाने की वज़े से इसकी एक कटोरी जाम हो चुकी है उस वज़े से क्या होता है इसकी जंग निकल जाएगी पूरी और जंग निकलने के बाद में भी आपको क्या करना है वह भी मैं बता हूँ इसमें ओइलिंग कैसे करनी है तो पहले मैं यह कल लेता हूं यह देखें इस तरीके घुमाना एक ब सब्सक्राइब है आपको 200 अमेल यानि की पावर उस इस पर पर ब्रेस वह देते न हो आ पैको इस करना है आपको इसको दैखेंड किसी तो एकिवार इनिक पर बना क्या है यह जो मोटर सयंग लिए देको वील चैन में जो इस्परे देते न वह इस्पर लेनी है जयानि यह रजर्ट मिलेगा दोस्तों काप सोच भी नहीं सकते जादी इस्टरींग गुमाओ यह स्प्रे लेनी है और इस तरीके से इसको गुमाना है किसी से भी और यह इस्प्रे माननी बस लिग थोड़ी मानना है और गुमाते नहीं एक बंदे से बस बस यह मार दी अब यह क्या जैसे ही इसमें चल जाएगी न अंदर तक चल जाएगी बद अलगा पुलका मारते रहे ना और एक बंदे गुमवा ना यह थोड़ा बहुत मार दिया अब यह बिल्कुल अंदर जाकर ओईल किया इसमा अंदर तक चल जाएगा जिससे इस्टरिंग बिल्कुल फिरी हो मिलेगा जो आप पता नहीं सकते कितने प्यार सो गुम रही हो पहले पकड़ कर जोड़ सो गुमानी पड़ रही थी और कहीं कहीं बीच बीच में टाइट होती थी है तो यह देखे यह फॉर्मूला सबसे बैस्ट आप चाहो तो जेक लगाओ यह मत लगाओ आप बिना जेक मिलेगा और मैं एक चीज़ बताओ देखो बरसाथ जाने के बाद या फिर सर्थी जाने के बाद ही यह जाम होता क्योंकि इसमें दीर-दीर सीम जाती जंग लगती है फिर जोइंट किया इसका जाम हो जाता है जंग लगने की वज़े से इससे स्टेरिंग टाइट हो जाती क से गुमा कर उसको ओईलिंग कर सकते हो काफी जी है आप खुद कर सकते हो और इससे आपकी स्टेरिंग का इतना अच्छा रजल्ट मिलेगा आपको यह में बता नहीं सकता कि आप यानि एक बार करके देखो अगर आपकी स्टेरिंग में इसी कोई प्रोब्लम है ना कि जाम ह क्या करते हैं मैं हमेश होता हुखता हुए छोटा प्रोब्लम होता है कोई बड़ी चीज के खराउने के पीछे आपको बत demand आपने गाड़ी च्वोड़ दी और आप चले और आप उसके बाद में आप गाड़ी लेने जा रहे हैं तो शायद अगर वह चीटर होगा ने जो यह माले से लिए सिर्फ पेसो का बुका वह बंदा आपके साथ और भी ज्यादा कुछ चीट कर सकता है जिसे मालों सामान कुछ नहीं डालेगा यही फॉर्मॉला करके आपकी स्टेरिंग नरम करते हैं और आपको बोलते हैं इसमें काफी कुछ क जिए फिरी कर सकते हैं पानी के तरह यही अगर आपकी विविमारी में मिस्टेक है जाम होई गरा पाथ आपको जानता कि अगर यह घृता कि गारी की बिल्कुल परफ़ेस हो जाएगी और अगर यह सब नॉर्मली इसमें को ड़ेश्ट्ट वस्ट बुच जाती है कूं गार से तो फरक पड़ेगा इसको आपने की लिंग कर लियां तो आपकी इसलिए बना रहा हूं ताकि आप लोग भी फाल तो पैसे ना देने पड़े नहीं को चीट का काम करने वाला मेकनिक आपको पैसे दूर सके तो यह मैं इसलिए प्रोफिल यह वीडियो मनाता हूं और हमेशा केता हूं मैं एक छोटा प्रोसेस होता है तो वीडियो को शेयर करो आपके जितने भी जान दारें वासप ग्रूप पे सब करो ताकि लोगों पता लगे इन चीजों को बारे में ताकि वो लोग अपनी गाड़ी को इस तरीके से खुद ही रिपेर कर सके और चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों वीडियो को लाइप करते क्योंकि आगे भी मैं अपने यूटूब चैनल पर इसी ही तरीके की जो मेकेनिकल पब्लिक प्रोफि और हुआ अच्छी सची एड़वाड दूआ है तो थैंक्यू सो माच फॉर वासिंग वीडियो मिलता है नेक्स वीडियो में जो बैतरीन होगी और आपके फायदर की होगी और मेकेनिकल होगी थैंक्यू सो माच